पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
Bihar और Bihar के राजनीति में क्या होगा, धीरे धीरे करके सस्पेंस खुलता जा रहा है। एक बार फिर से एक सस्पेंस खत्म हुआ है जिसमें लगातार ये कहा जा रहा था कि नीतीश कुमार को बड़ा झटका मिल सकता है और इस झटके से नीतीश कुमार का उबरना मुश्किल हो जाएगा। आपको बता दें कि इसको लेकर के कई समाचार पत्रों ने और मीडिया चैनलों ने खबर लगाई थी और ये खबर काफ़ी कहा जा रहा है कि चर्चा का विषय भी बनी थी कि ललन सिंह नीतीश कुमार के साथ और अपनी पार्टी के साथ कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसको लेकर के नीतीश कुमार और अ, उनकी पार्टी को बड़ा झटका लग सकता है। कहा यह जा रहा था कि लालू प्रसाद के संपर्क में है और लालू प्रसाद के संपर्क में रहते हुए ललन सिंह कोई बड़ा खेल कर सकते हैं। ललन सिंह ने इन सारी बातों से इनकार किया है, लेकिन एक और बड़ी बात सामने नजर आई है। ललन सिंह ने इस बात को लेकर के कई मीडिया चैनल और अखबारों पर मानहानि का दावा करने की बात कही है और उन्हें पंद्रह दिन का समय दिया है। ये खबर तो आपने सुन ली होगी, लेकिन इससे भी बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं और उस पर से सस्पेंस हटाने की कोशिश कर रहे हैं कि तेजस्वी यादव के रडार से निकलने के बाद कहीं ना कहीं नीतीश कुमार और ललन सिंह ने फिर से एक बार एक नई प्लान बनाई है, जिसमें क-, जो बातें कही जा रही थी कि ललन सिंह लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव के संपर्क में है, जैसा कि ललन सिंह ने कहा भी, अ, मीडिया में आकर के उन्होंने अपनी बातों को रखा कि लोग ये कह रहे थे कि वो संपर्क में हैं और तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, ये भ्रामक खबर चलाने वालों को वो छोड़ेंगे नहीं। लेकिन अब जो सामने नजर आ रहा है उनतीस तारीख के बाद, एक तरह से समझिए कि नीतीश कुमार ने पूरा अध्याय ही पलट दिया है और पूरा का पूरा सस्पेंस अब धीरे-धीरे बाहर आता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है। तेजस्वी लालू के रडार से निकलने के बाद नीतीश कुमार ने एक बड़ा प्लान बनाया है। प्लान बहुत जल्द आपके सामने होगा, लेकिन इसके साथ-साथ एक और बड़ी बात हुई है कि ललन सिंह ने भी लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव से मुंह फेर लिया है। पिछले कई दिनों से ललन सिंह की कोई भी बात किसी से नहीं हुई है और ये बात कहीं ना कहीं एक बात साफ नजर आ रही है कि लालू और नीतीश कुमार के साथ रहने वाले कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के इस फैसले को लेकर के अब दूसरी कहानी रची जाने लगी है। आपको बता दें कि इस कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट है और इसमें ट्विस्ट सबसे बड़ा यही है कि जिस तरह से ललन सिंह ने, जो कि सूत्रधार रहे हैं दो हज़ार बाईस में, नीतीश कुमार ने कई बार कहा है कि उनके इशारे पर और उनके कहने पर जिस तरह से उनके पास इनपुट था कि भारतीय जनता पार्टी जनता दल यूनाइटेड और नीतीश कुमार के साथ बड़ा खेल कर सकती है, उनकी पार्टी तोड़ सकती है, उनके मुख्यमंत्री की कुर्सी पर खतरा है, वही बातें एक बार फिर से इस बार भी रिपीट की जाने लगी थी और मीडिया ने इस खबर को चलाया था। अब इन सारी बातों पर से पर्दा हटाते हुए कहीं ना कहीं ललन सिंह और नीतीश कुमार की जो आपसी बॉन्डिंग है उसे लेकर के कहा यह जा रहा है कि कोई नया खेल रचा जा रहा है और पूरी तरह से अब Bihar में महागठबंधन का गेम पैक होने जा रहा है। हालांकि इस पर दावे भी किए जा रहे हैं कि महागठबंधन की सरकार का कुछ नहीं होगा, लेकिन जिस तरह से तेजस्वी और लालू के रडार से नीतीश कुमार बाहर निकल गए हैं और ललन सिंह को भी उन्होंने पूरी तरह से अब तैयार कर लिया है कि नई स्ट्रेटजी के तहत नया गेम किया जाएगा, तो उस बात को लेकर के अब साफ-साफ नजर आ रहा है। ललन सिंह काफ़ी संतुष्ट नजर आ रहे हैं वर्तमान फैसले से और इस फैसले के बाद जब नीतीश कुमार ने अपने हाथ में सारा कमान ले लिया है, उसके बाद कोई बड़ा खेल ना हो ऐसा हो भी नहीं सकता, क्योंकि नीतीश कुमार ने जब जब कोई बड़ा फैसला लिया है तो Bihar की राजनीति में हलचल हुई है। एक बार फिर से हलचल के लिए आपको तैयार रहना होगा, कभी भी कोई बड़ा राजनीतिक उथल-पुथल हो सकता है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।